वेलकम बाक माई योडेप चैनल केट्स लर्नी मैं आशा करती हूँ कि आप सभी स्वास्त होंगे अपना कायर कर रहे होंगे चली आजम करेंगे द्वारदी के वरक्षित दिनांग 10 12 2020 क्रबांग संख्याव 130 आज की वरक्षित हमारी मैतमेटिक्स वरक्षित है जो क्लास 5 के लिए है यहां पार स्क्षिन ए बी सी आपका जो भी स्क्षिन हो लिख लीजेगा आजम करेंगे लिलेटेद लर्निंग आउटकम तो फाइंड हाफ वन थर्ड एंड वन फोर्थ और होल यहां पर स्टुटन अपना नाम लिखेंगे यहां पर टीचर का नाम तो चलिए बच कार शेप की है पिता जी ने कहा दोनों बच्चे चॉकलेट को बराबर बराबर पाट कर खाना अमन ने हर चॉकलेट को नीचे दिखाए गए तरीकों से बाटा है तारा को चॉकलेट कहीं से बराबर नहीं लगे आप भी चॉकलेट के चित्र को देखकर पता लगाए कि अमन ने कौन सी चॉइकल पर निशान लगाईए यहाँ चार चॉइलेट के चित्र दिए गए बच्चो ध्यान से अब इसमें से कौन सी सही है बराबर इसे में बटे हैं हिस्से बराबर है या नहीं या हिस्से बराबर है तो यह हिस्सा बराबर नहीं है तो यहाँ पर इसके टिक लगा है आगे देखते हैं हिस्से बराबर है या हिस्सा बराबर नहीं है तो यह देखे इस चॉकलेट को इस तरह से काट तोड़ा है उसने तो यह बराबर है अब यहाँ पर देखे हिस्से बराबर है या नहीं तो इससे बराबर नहीं है यह यहाँ आना चाहिए था तब बराबर होता तो यानि यह हिस्सा बराबर नहीं है तो यह देखे तो यहाँ पर लिख दीजे यह हिस्सा बर क्या आप चॉकलेट के दो बराबर इससे हिसों में बाट कर दिखा सकते हैं now चोकलर दी है इसे दो बड़ाबर रिसे में बाट लेते हैं तो यह उससे कर देते हैं क्या आप बता सकते हैं कि एक बच्चे को चॉकलेट का कितना हिसा मिलेगा एक बच्चे को चॉकलेट का कितना हिसा मिलेगा एक बच्चे को कितना मिलेगा एक बटा दो चली आप जानते हैं जब हम किसी एक चीज या चीजों के समूग को दो बराबर हिसों में बारते हैं तो एक हिस्सा पूरे हिस्से का आधा यानि हाव कहलाता है जिसी गणती भासा में 1 upon 2 एक बटा दो लिखते हैं जब हम किसी एक चीज या चीजों के समूँ को चार बराबर हिसों में बाटते हैं तो एक हिस्सा पूरे हिस्से का एक चौथाई यानि 1 upon 4 या quarter 1 upon 4 या quarter होता है जिसी गणती भासा में 1 बटा 4 लिखते हैं जब हम किसी एक चीज को या चीजों के समूँ को 3 बराबर हिसों में बाटते हैं तो एक हिस्सा पूरे हिस्से का एक तीहाई यानि 1 third कहलाता है जिसे गणती बासा में 1 बटा 3 कहते हैं देखिए जब बच्चो एक चीज को हम दो भागों में बाठते हैं तो 1 upon 2 होता है और जब हम एक चीज को 4 भागों में बाठते हैं तो वो कौन सा बन जाता है 1 upon 4 और जब हम एक चीज को 3 भागों में बाठते हैं तो वो क्या बन जाता है 1 upon 3 तो देखे इस तरह से इससे बने हुए हैं चलिए आगे बढ़ते हैं आगे क्या दिया हुआ है अमन और तारा के दो मित्र भी उसी समय घर आ गये पिता जी ने कुछ और चौकलेट निकाल कर तारा को दिये और कहा अब इन्हें 4 बराबर हिसों में बाट कर खाना आप भी चॉकलेट के चार बराबर हिसों को हिसों में बाटने में तारा की मदद कीजिए नीचे करके दिखाया गया है देखे ये चॉकलेट है इसे चार हिसों में उसने बाटा है एक, दो, तीन, चार आपको इस तरह से चार हिसे में बाटना है तो यह हो गया 1 upon 4 1 upon 4 बच्चों यह हो गया यह वाला हिस्सा हो गया 1 upon 4 और यहाँ पर हो गया 1 upon 4 और यह हिस्सा हो गया 1 upon 4 अब इसे भी बाढ़ सकते हैं इसे आप इस तरह से बाढ़ दीजे यह इस भी है यह हिस्सा हो जाएगा 1 upon 4 और ये हिस्सा हो जाएगा 1 upon 4 और ये हिस्सा हो जाएगा बच्चो 1 upon 4 और ये हिस्सा हो जाएगा 1 upon 4 और ये हिस्सा देखें ये square ये आयत है इसे आराम से करिए जोके सही से नहीं हुआ पिर से करते हैं ये देखें बीच में आपको लाइम की देनी है बराबर तो यह हो जाएगा वन अपन फोर हिस्सा यह वन अपन फोर हिस्सा और यह वन अपन फोर हिस्सा चलिए आगे दिखते हैं तारा ने चौकलेट के चार बराबर हिस्से कर दिये सभी ने चौकलेट का एक चौथाई भाग का लिया अब एक चौकलेट और बज गई, तारा जब उसे चार बराबर हिस्सों में बाट रही थी तभी अमन ने कहा उसे और चॉकलेट नहीं खानी अब तारा को चॉकलेट के तीन बराबर हिस्से करने हैं, तारा ने चॉकलेट को इस प्रकार तीन हिस्सों में बाट दिया अब थीनों बच्चो को चोकलेट का 1 थी आई 1 थड यानि एक बटा तीन भाग मिला यहां पर देखिए इस तरह से उसने एक चोकलेट टी उसे 3 हिस्सों बराबार इस्सों में बाट दिया तो सब को कितना मिला 1 थड तो यह थे उसके इसने एक चोकलेट को 1 थड इससे में बाट दिया तो सब भी बच्चो को वन थर्ड चोकलेट मिली अभी भागों के लिए सुझाओ है कि बच्चो को आकरती बनाकर उसे तीन बराबर भागों में बाटने के लिए प्रेरित कीजिए आज का कोविट का मैसेज है जब भी बाहा निकले मास जरूर लगाए बच्चो कुरोना को हराना है तो मास जरूर लगाना है उमिद करते हैं कि आपको मेरी वॉक्षीट पसंद आए अगर पसंद आए यह तो लाइक करें शेर करें अगर आप मेरी चैनल पार नए है तो फटा-फट से चैनल को सब्सक्राइब कर दे बच्चो साथी साथ गंटी का बैल आइकन दवा दे जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहें मेरी हर वीडियो की तब तक अपना ध्यान के बाई बाई